हेलो एवरिवन स्वागत है आप लोगों का मेरे यूटूब चैनल LWT जोप में काफी बड़ी संख्या में वेकेंसी का नोटिफिकेशन आया है पर्मानेंट पोस्ट रहेगी PRT, TZT, PZT इसके लावा भी जो है कई पोस्ट है जहां पर आविधन किये जा सकते हैं सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आविधन कर सकते हैं कोई भी फीज यहां पर नहीं लगेगी वेकेंसी का जो नोटिफिकेशन आया है DAV Public School बचेली और इसमें 12 इसकूल आते हैं DAV मुख्यमंत्री Public School CZ Zone F के अंतरगत पूरे राज्यों को जो है zone wise बांटा गया है zone F में 12 इसकूल आते हैं और यह पूरी list आप देख सकते हैं 12 इसकूलों की जिसमें भी आप आविधन करना चाहेंगे तो पूरा जो है address हर इसकूल का आपको साथ में ही मिलेगा और उसी के आगे आपको post और subject दिखाई देंगे ठीक है तो यह 12 इसकूल है जैसे DAV मुख्यमंत्री पब्लिक की स्कूल देवकार गाओ ठीक है तो यह पूरा address रहेगा इसमें किस post की vacancy है तो PZT में chemistry और English subject की vacancy है TZT में social science, computer science, physical education teacher की PRT में science, Hindi, English, math, social science, physical education और MTK दो पद हैं इसी तरीके से DAV मुख्यमंत्री पब्लिक स्कूल गार का DAV मुख्यमंत्री पब्लिक स्कूल विश्रामपूरी से है post और subject इसी के आगे दिये हुए हैं ऐसे ही जो है यह पूरे 12 स्कूल है जहां पर आवेदन कर सकते हैं application are invited from 5-4-2024 पांच अप्रेल से आवेदन बिलकुल किये जा रहे हैं 13 अप्रेल 2024 तक यह चलने वाले हैं कैसे apply करना है? fees बिलकुल नहीं लगेगी यहां पर permanent रहेगी vacancy download application form यह link दिया हुआ है application form का इसी के आगे जो है तो कैसे जो है form भरना है? post का नाम लिखना है TZT या PZT जिसमें भी आप apply कर रहे हैं अपना subject लिखना है और school का नाम लिखना है ठीक है? अभी मैं आप लोगों को example में बता देती हूँ जैसे कि सबसे पहला जो school है DAV मुख्यमंत्री Public School Lambda Gura इसमें आप apply करना चाते हैं तो यहाँ पर जो है नाम लिख देंगे DAV Public School Lambda Gura यहाँ पर जो अपना नाम father name और husband name date of birth, शादी शुदा है वो status SCST yes या no अगर नहीं है तो no में करना है 5th number पर है CBT qualified yes या no तो यहाँ पर जो है notification में सबसे उपर ही लिखा हुआ है अगर आपने CBT qualified किया हुआ है हाल ही में जो exam हुआ था जिन candidate ने दिया था तो अगर आपके पास वो card है आपने वो exam qualify कर लिया है तो ही आप इन 12 school में आविदन कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर yes या no लिखेंगे academic qualification आप लोगों को 10th, 12th, graduation, post-graduation, B.Ed, CT.Ed जो भी आपने किया है वो आप यहाँ पर fill कर देंगे address भर देना है, mobile number, email address जरूर देना है क्योंकि इनी के द्वारा आप लोगों को बुलाया जाएगा teaching experience अगर है तो लिख दें, बाकी teaching experience compulsory नहीं है co-curricular activities, games, sports किसमे हैं अगर आपने कहीं participate किया है तो वो आप लोगों को भरना है ठीक है बाकी और भी कुछ अगर आपने कर रखा है तो वो भी आप यहाँ भर सकते हैं last में जो है अपना date और sign तो इस तरीके से आप लोग form apply कर सकते हैं last date ध्यान में रखें 13 April जो है वो last date रहेगी ऐसे ही हर zone से vacancy है तो सबसे पहले आप लोगों का application form डाउनलोड करना होगा fill करना होगा और दिये गए address पर भेजना होगा address जो है वो हर school का विलकुल साथ में ही लिखा हुआ है अभी जो है selection कैसे होगा तो इन्होंने यहाँ पर लिखा है कि final जो selection होगा वो based होगा demo लिया जाएगा आप लोगों का interview होगा तो आप अपना जो है एक बहुत अच्छा सा topic आपके subject का तयार कर लें जो कि आप लोगों को वहाँ पर demo देना होगा और इसकी जो सूचना है कि किस जगे पर होगा interview की सूचना आप लोगों को mail या WhatsApp के द्वारा दी जाएगी तो यहाँ पर जो आपसे मांगा गया है mobile number और email ID यह बिल्कुल आप लोगों को जो working में है वही आप यहाँ पर फिल करेंगे ठीक है इसी तरीके से जो है DAV Public School औरंगावाद से वेकेंसी है जिसको हम next वीडियो में cover कर लेंगे जो भी candidate आवेदन करना चाते हैं तो जितनी भी All India DAV Public School है वेकेंसी के नोटिफिकेशन जारी हो रहे हैं क्योंकि session बिल्कुल स्टार्ट हो चुका है आप जिस भी जो है स्कूल में आवेदन करना चाते हैं तो जोन के अंतरगर तो जो स्कूल आते हैं उसमें आप आवेदन कर सकते हैं ओफिशल वेबसाइट जो है वो बिल्कुल चेक करते रहें जितने भी मुझे मालूम पड़ते हैं बिल्कुल आप लोगों को वीजियो के मादेम से बताया जाएगा इसका लिंक आप लोगों को शियर किया जाएगा सबसे पहले आप लोगों को ओफिशल वेबसाइट पर आना है DAV Public School बचेली और ये कहां है तो ये 36 गड़ राज्य में है ठीक है जिस तरीके से डैली Public School पूरे भारत में है हर राज्य में है उसी तरीके से DAV Public School भी जो है आप लोगों को हर राज्य में मिलेंगे तो सबसे पहले जो है ओफिशल वेबसाइट पर आएंगे DAV Public School बचेली यहाँ पर वेकेंसी सेक्शन आपको नजर आएगा इस पर क्लिक करेंगे और ये पेज आपके सामने आ जाएगा आपको जो है किस में अप्लाइ करना है किसी स्कूल में तो ये आप देख लेंगे एप्लिकेशन फर्म जो है यहाँ पर डाउनलोड कर लेंगे फिल कर लेंगे और दिये गए एड्रस पर भेज देना है कोई फीज नहीं लगेगी पर्मानेंट वेकेंसी रहेगी एक साल जो है आप काम कर लेंगे उसको आप पर्मानेंट कर दिया जाता है मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू